हलो फ्रेंट्स मैं आपका दोस्त और होस्ट स्वागत करता हूँ आप सभी को आपके अपनी परिवार में दोस्तो आज एक बहुत ही बड़ा यहां पे इंडियन नेवी का जो लोग त्यारी कर रहे हैं इंडियन नेवी का हर काम देश के नाम यह दोस्तो वैकेंसी आया हुआ है जो लोग टेंथ और आईटी आई पास है यह वीडियो उनके लिए है तो दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो जानकारी लेने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दे और पर सेट कर ले ताकि जितने भी नोटिफिकेंस हो तो आपको म है डिशी रहने वाला है इसमें इसमें इलिजिबिलिटी क्या होती है क्वालिफिकेशन क्या होते है इसका सिलिव्र क्या होता है सारी जनकारी स्फपीलिक व्यां fall दूस्तु मैं आपको डिरेक्ट लिए चलता हूं ट्रेट्समेन मेंट्स के नोटिफिकेशन पर यहाँ पर देखिए दाही इंडियन नेभी इंडियन नेभी आर इंवाइट्स ओनलाइन अप्लिकेशन पर देखिए करते हैं दोस्तु इसमें यहाँ पर जेनरल सेंटरल सर्विस ग्रूप सी नन गैजरेट इंडियन पर बैंड एज सेवेंध सीपी सीवेंध कमिशन के अनुसार इसका सेलेरी क्या रहने वाला है 18,000 से 56,900 तक इसका सेलेरी रहने वाला है यह इसमें कितना कितना सीथ है आप लोग केटेगरी वाई इसको देख लिजेगा अपने अनुसार आप लोग इसको देख लिजेगा यह इसका पेडियेप में नोटिफिकेशन का पेडियेप में वीडियो के नीचे डिस्किपिशन में आप लोग को प्रोवाइड करवा दूँगा यहां पर उसके बात में नीचे हम लोग चलते हैं सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जो बात है एज की बात कर रहे हैं तो एज इसमें होता है 18 से 20 साल कितना होता है 18 से 25 साल होता है और qualification के अगर हम लोग बात करें 10th standard pass from a recognized board DCB board से आपको 10th standard pass होना चाहिए और certificate from a recognized industrial training ITI ITI का certificate होना चाहिए आप लोग को industrial training का तब ही आप लोग इसके लिए apply कर सकते हैं उसके बाद में दोस्तो job profile working in production maintenance ये सारा आप लोग पढ़ लिजेगा इसमें आप लोग अमें ज्यादा समय नहीं लूगा ये age relaxation की बात कर रहा है SCST को 5 साल के लिए और OBC को 3 साल के लिए age relaxation यहाँ पे मिलेगा examination fee कितना लगेगा इसमें तो candidates SCST और servicemen जो भी पहले काम कर चुके हैं women candidates who are exempted for payment of fee मतलब SCST और women candidates के लिए fee नहीं रखा गया है पर उसके बाद में जो other cash के हैं उनके लिए यहाँ पे 205 रुपया 255 रुपय fee include किया गया है और admit card will be issued for the examination only to those candidates who have successfully paid the examination fee और who are entitled to waiver of examination fee दोस्तो आप लोग जब ही form भरवाने जाएं तो इसमें आप लोग यह सुरिशित कर लेकिए आप लोग का payment हो चुका है आप लोग payment slip payment slip के साथ में ही आप लोग जो receipt मिलता है वो receipt आप लोग अपने साथ में रखके उसके बाद में दोस्तों चलते हैं हम लोग इसका syllabus क्या राने वाला है तो syllabus क्या होगा जेनरल इंटेलिजेंस रहेगा 25 नमर टूटल 100 नमर का पिपर होगा numerical aptitude जेनरल इंगलीज भी आता है इसमें 25 नमर का इंगलीज होगा और जेनरल अवरनेस पाचीश नमर का यह यह आप लोग दोस्तों जाके देख लिजेगा बहुत ही इसको पढ़िएगा ध्यान से आप कुछ बहुत अच्छा जनकारी मिलेगा यहां से ठीक है उसके बाद में दोस्तों हम लोग चलते हैं कि इसको apply कैसे किया जाए इसको कैसे आप लोग apply किजिएगा तो सबसे पहले मैं आपको लिए चलता हूँ ओफिस्यल विव साइट पे जो की ओफिस्यल विव साइट है वहां पे लिए चलता हूँ और ओफिस्यल विव साइट में आप लोगो क्या क्लिक करना है यह आप लोग ऐसा जो है डैसबोर दिखेगा यह देखिए यहां पर दिखा रहा हूँ ऐसा डैसबोर दिखेगा देखे धहं से यहाँ पे ज्वाइनने भी में यहाँ पे वे तु ज्वाइन करना है उसके बाद में यहाँ पे शीविलियंश ने आपको जाना है शीविलियंश के बाद में रापसे पर मिसनी यहाँ आपोkov पर आपने भी यहाँ you are about to proceed to an external website do you wish to continue yes continue करना चाते हैं यहाँ पर देखे information to candidates registration portal for INCETTMM यानि कि tradesman के लिए जो portal है वो 22 2021 को 10 बजे सुबह से चालू हो जाएगा 10 बजे सुबह से यह खुल जाएगा और लगभग लगभग यह मार्च तक दोस्तो चलेगा जल्द से जल्द आप लोग 22 तारी को जाके इस form को भर लिजे अगर अधिक कोई जनकारी चाहते हैं आप लोग तो वीडियो को नीचे कमेंट आप लोग कर सकते हैं हमसे जनकारी आप लोग पूछ सकते हैं तो अगर आप लोग को information अच्छा लगा है तो वीडियो को like, share, subscribe कीजेगा अपने friends में share कीजे धन्यवाद